देश दुनिया की बड़ी खबरे आप देखें जनरलिस यूपी लाइब न्यूस चैनल पर आईए आपको दिखाते हैं इस वक्त की सबसे बड़ी खबरे तो इसी तरह हमारे चैनल की खबरों को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर फिर लौट रहा है शक्तिमान अक्टर मुकेश खन्ना ने साजा किया अपना अनुपू नब्वे के दस्कों के धवाकेदार शो में शुमार शक्तिमान एक बार फिर से वापसी करने जा रहा है शक्तिमान लोगों के बीड चर्चा में आ गया है इस मशुहूर शो के जरी कहा यह आपको सुनाते हैं विलन नहीं कर सकता क्योंकि मेरे अंदर से विलन नहीं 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 कर सकता क्योंकि मेरे अंदर से विलन नहीं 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 कर सकता क्योंकि मेरे अंदर से विलन नहीं नहीं कर सकता क्योंकि मेरे अंदर से विलन नहीं नहीं कर सकता क्योंकि मेरे अंदर से विलन नहीं नहीं कर स तक अभी 2027 में मैं समझता हूँ मेरा वो काम पुब्लिक तक पहुंचना चाहिए क्योंकि आज की जनरेशन बहुत भाग रही है अंदा धुन भाग रही है उनको रोकना है और समझाना है अरे थोड़ा सांस ले लो बैठो देखो क्यों भाग रहे लो तुम देखो जाना चाह बैठे रहो सोचो अंदर जाओ आपको पूरा ब्रहमांड मिलेगा आपको अपने शरीड के अंदर छोटी सी बात इतनी बड़ी बात को एक छोटी सी बात मैं इतना कहता हूँ होता है अब जब आदमी को अपना ग्यान कहने को तो हम कहेंगे शक्तिमान में लेकिन आज जब मैं और भी मैंने किताबे पड़ी हैं और भी मैं कुछी मेडिटेशन भी कर चुका हूँ मुझे महसूस हुआ है कि ग्यान क्या जब हम कहते होता है आदमी को अपना ग्यान इसका मतलब यह नहीं है कि मुझे ग्यान हुआ कि मैं मुझे ग्यान हुआ कि मैं शक्तिमानू भाखो स्ट्रॉंग बनुगे. So, मकसद लाने काशक्त इमान् यही है. एक हिमाकत किये मैंने, मैं कैसे पहले हैं, दरिश्टता किये मैंने. मैं ये गाना किसी बड़े सिंकर से, सल मेरे दोस्त थे, मैं शान से भी गाने कावा हैं दो. मेरे दिमाग में शान भी थे, मेरे दिमाग में अच्छे दो-चार सिंगर से बर कहीं ने कहीं मुझे लगा कि इस गाने को अगर मैं गाओंगा तो शायद पॉब्लिक कन्विंस होएगी और मैंने ये धृष्ट दा ली और फिर मैंने मुजुक डिरेक्टर से भी बात की गाया है और मैंसे अगलता हूँ गाना क्यो हूँ मिझे पूछो गाना क्यो हूँ डायलोगस तो मेरे बहुत मशूर है मैं डायलोग से भी ब enlightening कारी है इन उनने ये किया उनने वो किया आपको मालूं ने है क्यों नहीं मालू आपको लेकिन गाना जो होता है न वो उसके अंदर ज्यादा महिनत लगती है कानों में सुनने में मधुर लगता है एफेक्टिव ज्यादा होता है A song is more effective than prose कविता is more effective than गद्य, पद्धी is more So कहीने के हमको लगा कि चरह एक काम करते है इसको गाने में यही बात कहते है एक पहली आगए बीच में फिर बाद में निकला हम गा लेते हैं फिर बाद में निकला शक्तिमान का कौश्चुम पैड़ लेते हैं So यह बंते-बंते बना परदे में रहने दो परदा ना उठाओ मैं यही कहूंगा क्योंकि ये ऐसी बात है जो पिछले चार सालों से कुरोना ने बीच में दो साल गमा दिये आज एक ऐसे मुकाम पर है कि कौन शक्तिमान बनेगा मैं बीच में दरिश्टा करके बोल भी गया हूँ किसी एक्टर के खिलाफ भी बोल गया हूँ जो नहीं बोलना चीए था मुझे लेकिन मैं रिलेशन्स एक्टर्स उनके साथ मेरी क्या उनसे मेरे को फाइदा है क्या मुझे मुझे वो मैं एक बड़ बोल गया था एक ता कबूर के बारे में माफ करना आपने सुना भी होगए एक ता तुम ने माह भारत का सत्याना करते हैं यह पर टाटू लगाया तद्रोपती लोग ने का सर सर ऐसा नहीं बोलते काम नहीं देगी तो बैने अभी तक कान दिया था करते हैं तो यह जो बोल जाता हूं कि मुझे काम नहीं चेह तो कहने का ताट पर यह कि मैं अगर यह सोचा कि मैं यह गाना गाने में करके कोशिश करते हैं और वो ज्यादा अच्छा लगेगा और शक्तिमान की कॉस्ट्म से होगा तो जब सवाल पूछेगा तो बच्चे और जब दो बच्चे और अच्छा इस एक चाहते हैं और रही जो जब सकतीमान चाहत बोड़ा और था तो यह जो थीका है जब करनना अच्छा जब्चा तो यह तो चाहते हैं यह कॉट्टिकलिकल के तुट्य।